नमस्कार मित्रों, जय हिंद, वंदे मातरम। PCS EduCare के पॉलिटी सेक्शन में मैं चंद्रवर्धन आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज हम लोग देखने वाले हैं विधानमंडल की शक्तियों एवं कार्यों के बारे में, और इससे पहले हम लोग विधानसभा, विधान परिषद के बारे में पढ़ चुके हैं। आपके जो विधायक होते हैं, जो विधानमंडल के सदस्य होते हैं, उनके बारे में हम लोग सारा डिटेल में पढ़ चुके हैं। और आज हम लोग देखेंगे विधानमंडल के क्या कार्य होते हैं एवं उनकी क्या शक्तियां होती हैं। तो इससे पहले के जितने भी वीडियोज हैं उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। जो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन नीचे दिया होगा उसी में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप लोग डिस्क्रिप्शन से सारे वीडियोस देख डालिए, तभी आपको ये समझ में आएगा अच्छे तरीके से, ठीक है। और इसके अलावा यदि चैनल पर नए हैं तो जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, और यदि चैनल पर पहले से सदस्य हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट जरूर कीजिए कि आपको और किस सब्जेक्ट्स के वीडियो चाहिए, किन टॉपिक्स पर वीडियो चाहिए, उसके हिसाब से मैं कार्य करूंगा। तो बात करते हैं विधानमंडल की शक्तियों एवं कार्यों के बारे में। राज्य विधानमंडल जो होता है वह राज्य की व्यवस्थापिका होती है और संविधान के द्वारा राज्य विधानमंडल को व्यापक शक्तियां प्रदान की गई है, और इनकी शक्तियों को जो अध्ययन किया जाता है वह निम्नलिखित रूपों में अलग-अलग रूपों में बांट कर किया जाता है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे विधायी शक्तियों के बारे में, जिन्हें अंग्रेजी में लेजिस्लेटिव पावर्स कहा जाता है। राज्य विधानमंडल को सामान्यतः उन सभी विषयों पर कानून बनाने की शक्ति प्राप्त है जो राज्य सूची एवं समवर्ती सूची में दिए गए हैं। अब सूची क्या है ये, तो संविधान के अनुसूची सात में जो है तीन प्रकार की सूचियां दी गई हैं, जिनमें संघ सूची है, राज्य सूची है और समवर्ती सूची है। इसके बारे में डिटेल में यदि आपको जानना है तो अनुसूची वाला जो मेरा वीडियो है वो जरूर देख लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे दे दूंगा, ठीक है। परंतु समवर्ती सूची के विषयों पर राज्य विधानमंडल के द्वारा निर्मित यदि कोई कानून है और उसी विषय पर यदि संसद भी कानून बना देती है और दोनों में यदि टकराव हो जाता है, तब राज्य विधानमंडल द्वारा निर्मित विधि जो होगी, जो कानून होगा, वह मान्य नहीं होगा। जो केंद्र के द्वारा बनाया गया कानून होगा वही मान्य होगा। इसके अलावा यदि हम देखते हैं तो राज्य विधानमंडल की कानून निर्माण की शक्ति पर निम्नलिखित प्रतिबंध भी हैं। अब क्या-क्या प्रतिबंध है तो वो देखते हैं। कुछ विधेयकों को राज्य विधानमंडल में पेश करने से पहले उन पर राष्ट्रपति की अनुमति आवश्यक होती है, जैसे कि ऐसे विधेयक जिनका संबंध राज्य के भीतर या विभिन्न राज्यों के बीच व्यापार, वाणिज्य एवं आने जाने की स्वतंत्रता पर रोक लगाने से है, और यह दिया हुआ है अनुच्छेद तीन सौ चार में, ठीक है। तो यदि एक राज्य के अंदर या फिर विभिन्न राज्यों के बीच यदि व्यापार का कोई मसला है, वाणिज्य का कोई मसला है, या फिर आने जाने की स्वतंत्रता पर रोक लगाना है, जैसे अभी आपने देखा कोरोना वायरस के दौरान, कोरोना संक्रमण के दौरान क्या हुआ, एक राज्य से दूसरे राज्य के बीच में आने जाने पर प्रतिबंध लगा दिया गया। तो इस प्रकार का यदि कोई कानून बनता है, इस समय तो खैर गाइडलाइंस के हिसाब से किया गया कोविड नाइन्टीन के टाइम में, लेकिन यदि इस प्रकार का कोई कानून बनाना है जो कि अस्थायी कानून है, तो उसके लिए आपका राष्ट्रपति से अनुमति लेना आवश्यक होगा, ठीक है। यह अनुच्छेद तीन सौ चार में दिया गया है। इसके बाद यदि हम देखें तो कुछ विधेयकों को राज्य विधानमंडल द्वारा स्वीकृत हो जाने पर राष्ट्रपति की स्वीकृति लेना आवश्यक होता है। मतलब राज्य विधानमंडल से स्वीकृत हो चुका है फिर भी उसको राष्ट्रपति की मंजूरी लेना आवश्यक होता है, तभी जाकर के वह कानून बन सकता है। ठीक है, इसमें मुख्यतः दो प्रकार के विधेयक आते हैं। प्रथम, जिनका संबंध राज्य द्वारा संपत्ति प्राप्त करने से हो, और दूसरा वैसा विषय होता है जिसमें समवर्ती सूची के विषय पर ऐसा कानून जो उस विषय पर संसद द्वारा कानून बनाए गए कानून के विरोध में हो। तो ऐसा ये सब भी जो कानून होता है, समवर्ती सूची के विषय पर जो कानून बना हुआ है और संघ के साथ उसका विवाद यदि हो जाता है, तब भी यदि विधानमंडल स्वीकृति दे चुके हैं, दे चुकी है, उसके बाद भी राष्ट्रपति से मंजूरी लेना आवश्यक हो जाता है। राज्य विधानमंडल तथा संसद द्वारा समवर्ती सूची के किसी विषय पर बनाए गए कानून के विरोध में होने पर राष्ट्रपति की अनुमति से राज्य विधानमंडल की विधि उस राज्य में लागू होती है, अन्यथा शून्य हो जाती है। मतलब राष्ट्रपति यदि मंजूरी देगा तभी वह कानून जो है राज्य में लागू होगा, अगर मंजूरी नहीं देता है तो वह जो है कानून शून्य हो जाता है, वो अमल में नहीं लाया जा सकता। नेक्स्ट है कि यदि राज्यसभा राज्य सूची के विषय के संबंध में दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित कर दे कि राष्ट्रीय हित में संसद को किसी खास विषय पर कानून बनाना चाहिए, तो संसद राज्य सूची के उस विषय पर कानून बना सकती है। यह दिया हुआ है अनुच्छेद दो सौ उनचास में। ठीक है, तो यह एक विशेष परिस्थिति होती है जिसमें राज्यसभा जो है वह राज्य सूची के किसी विषय पर दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पार, पारित कर देती है कि राष्ट्रीय हित में ये विषय है और इस पर संसद को कानून बनाना चाहिए, तब जो है संसद राज्य सूची के उस विषय पर कानून बना सकती है। और यह जो आपका शक्ति दिया हुआ है यह केवल राज्यसभा के पास है। तो राज्यसभा और लोकसभा के पास क्या-क्या विशेष शक्तियां हैं यह भी आप संसद वाले मेरे वीडियो में देख सकते हैं, उसका भी लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। ठीक है, वैसे भी जो विधानमंडल है और जो संसद है दोनों का कार्य पद्धति लगभग समान ही होता है, तो यदि संसद वाला वीडियो आप पहले देख लेते हैं तो यह वीडियो समझने में आपको आसानी हो जाएगी। एक दूसरे से रिलेटेड होता है पॉलिटी में सब, इसलिए पहले जो जानना जरूरी है वो बिल्कुल ही अच्छे से पढ़ लीजिए, तभी आप दूसरा चीज पढ़िए। ठीक है, और ये तो लास्ट का वीडियो है, पॉलिटी तो अब समाप्त होने वाला है, तो पहले के सारे वीडियोज आप देख लें तो ज्यादा अच्छा रहेगा। यदि अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत राज्य के संवैधानिक तंत्र के विफल होने पर राष्ट्रपति शासन लागू किया गया है तो संसद उस राज्य के संबंध में राज्य सूची के विषयों पर कानूनों का निर्माण कर सकती है। यह भी जो है एक प्रावधान है। इसके अलावा देखते हैं तो संसद अंतरराष्ट्रीय संधियों और समझौतों का पालन करने के लिए भी राज्य सूची के किसी विषय पर कानून बना सकती है, यह अनुच्छेद दो सौ तिरपन में दिया गया है। तो इस प्रकार से विधायी शक्तियां हमने देखी।
विधानमंडल की। अब हम देखते हैं प्रशासनिक शक्तियां, मतलब एग्जीक्यूटिव पावर्स। राज्य विधानमंडल को कार्यपालिका यानी कि मंत्री परिषद पर नियंत्रण करने की भी शक्ति प्राप्त है। राज्य मंत्री परिषद जो है वह विधानसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है। यह हम लोग पिछले वीडियोज में देख चुके हैं। इसमें कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी जो होती है मंत्री परिषद की वह विधानसभा के प्रति होती है और व्यक्तिगत रिस्पॉन्सिबिलिटी जो होती है वह राज्यपाल के प्रति होती है। अतः मंत्री परिषद तभी तक अपने पद पर बनी रह सकती है जब तक उसे विधानसभा से बहुमत या विश्वास मत प्राप्त है। यदि विधानसभा मंत्री परिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित कर दे तो उसे त्याग पत्र देना पड़ता है। मतलब नो कॉन्फिडेंस मोशन यदि लाया गया विधानसभा में और वह पास हो गया तब सरकार को जो है इस्तीफा देना पड़ेगा, अन्यथा राज्यपाल जो है उसको बर्खास्त कर देंगे। ठीक है, मतलब जो आपका मंत्री परिषद है वो बर्खास्त हो जाएगा, सरकार जो है वो बर्खास्त हो जाएगा, यानी कि विधानसभा बर्खास्त हो जाएगी। मंत्री परिषद पर नियंत्रण रखने के लिए विधानमंडल के सदस्य मंत्री परिषद के सदस्यों से शासन संबंधी प्रश्न और पूरक प्रश्न पूछ सकते हैं, कार्य स्थगन प्रस्ताव, निंदा प्रस्ताव और कटौती प्रस्ताव इत्यादि प्रस्तुत कर सकते हैं। साथ ही वे सरकार की नीति की आलोचना भी कर सकते हैं। अब ये कार्य स्थगन प्रस्ताव, निंदा प्रस्ताव और कटौती प्रस्ताव क्या होता है यहाँ पर दोबारा नहीं बताऊंगा, संसद वाले वीडियोज में मैं ये बता चुका हूं और ये जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। बराबर आपका करंट अफेयर्स में ये सब चीजें आते रहती हैं, तो आप लोग जरूर से जरूर वो वीडियो देख लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब हम देखते हैं वित्तीय शक्तियां यानी कि फिनेंशियल पावर्स के बारे में। विधानसभा को राज्य के वित्त पर पूर्ण नियंत्रण प्राप्त होता है। धन विधेयक और वित्त विधेयक को राज्यपाल की पूर्व अनुमति से केवल विधानसभा में ही प्रस्तुत किया जा सकता है। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा, वन लाइनर के हिसाब से भी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। धन विधेयक के संबंध में अंतिम शक्ति विधानसभा को प्राप्त होती है और विधान परिषद धन विधेयक को केवल 14 दिन तक ही विलंबित कर सकती है। यह भी बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, बहुत ही ज्यादा जरूरी है, याद रखिएगा। ठीक है, प्रत्येक वित्तीय वर्ष के प्रारंभ में राज्यपाल के आदेश से वित्त मंत्री द्वारा वर्ष भर के आय व्यय का विवरण यानी कि बजट, जिसको वार्षिक वित्तीय विवरण भी कहा जाता है, वह विधानमंडल के दोनों सदनों के समक्ष रखा जाता है। अनुच्छेद 202 में राज्य के बजट के बारे में दिया गया है। ठीक है, और संघ के बजट के बारे में किस में किस अनुच्छेद में दिया गया है यह जरूर कमेंट में लिखिएगा। यदि आप लोगों ने वीडियो देखा है तो आपको पता होना चाहिए। आगे देखते हैं, इनमें दो तरह के अनुमानित व्यय दर्शित होते हैं। जो बजट होता है उसमें कौन-कौन सा व्यय होता है, तो राज्य की संचित निधि पर भारित व्यय और अन्य साधारण व्यय। अब राज्य की संचित निधि पर भारित व्यय पर विधानमंडल की स्वीकृति आवश्यक नहीं होती है, अतः ऐसे व्यय को विधानसभा में मतदान के लिए नहीं रखा जाता है, यद्यपि इस पर चर्चा की जा सकती है। यह भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा।
अन्य व्ययों के संबंध में विधानमंडल की स्वीकृति आवश्यक होती है। विधानसभा को इसके लिए अनुमति देने या न देने या उसमें कमी करने का अधिकार होता है, किंतु उसमें वृद्धि करने का अधिकार नहीं होता है। यह भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मतलब उसमें कमी कर सकती है, उस पर अनुमति दे सकती है या नहीं दे सकती है, लेकिन जो आपका व्यय है, अन्य व्यय के संबंध में जो रखा गया है कि हाँ भैया हमको एक हजार करोड़ व्यय करना है, तो उसमें एक हजार व्यय करोड़ को कम कर सकता है, लेकिन एक हजार करोड़ से एक डेढ़ हजार करोड़ या दो हजार करोड़ नहीं कर सकता। मतलब वृद्धि करने का अधिकार नहीं होता है। राज्य की संचित निधि से कोई भी व्यय विधानसभा की अनुमति से ही किया जा सकता है, अन्यथा नहीं किया जा सकता है। और इसके लिए विनियोग विधेयक जो है वह पारित किया जाता है अनुच्छेद 204 के हिसाब से। और विनियोग विधेयक क्या होता है यह भी संसद वाले वीडियो में मैं बता चुका हूं, तो संसद वाला वीडियो जरूर से जरूर देखिए। राज्य विधानमंडल को अनुच्छेद 205 के तहत अनुपूरक अनुदान तथा अतिरिक्त या अधिक अनुदान और अनुच्छेद 206 के तहत लेखानुदान, प्रत्ययानुदान, अपवादानुदान द्वारा भी राज्य की संचित निधि से व्यय हेतु अनुमति देने का अधिकार होता है। और ये सब के बारे में मैं बता चुका हूं, तो दोबारा बताकर वीडियो लंबा नहीं करूंगा। एक बार फिर मैं कह रहा हूं लास्ट बार कि जरूर से जरूर संसद वाला वीडियो देख लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट है निर्वाचन की शक्ति, मतलब पावर ऑफ इलेक्शन। तो विधानसभा के निर्वाचित सदस्य जो हैं वह राष्ट्रपति के चुनाव के लिए गठित निर्वाचक मंडल के सदस्य होते हैं तथा राष्ट्रपति का चुनाव करते हैं। अब राष्ट्रपति का चुनाव कैसे होता है यह भी मैं राष्ट्रपति वाले वीडियो में बता चुका हूं, बहुत डिटेल में बताया हूं, तो जाकर वीडियो जरूर देख लीजिए। विधानसभा के मनोनीत सदस्य राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग नहीं लेते हैं, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। विधानसभा के सदस्य विधान परिषद के एक तिहाई सदस्यों का चुनाव करते हैं तथा अपने अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष का भी चुनाव करते हैं। तो इससे पहले वाले वीडियो में मैं बता चुका हूं कि विधान परिषद के सदस्यों का चुनाव किस प्रकार से होता है। तो एक तिहाई सदस्य जो होते हैं वह आपके ग्रेजुएट्स के द्वारा चुने जाते हैं। इसके अलावा आपके बाकी जो हैं एक बटे बारह और एक बटे आपका पाँच बटे छः सदस्य जो होते हैं टोटल वह चुने जाते हैं और एक बटा छः सदस्य जो है वह राज्यपाल मनोनीत करते हैं। तो पाँच बटे छः में क्या क्या होता है यह मैं बता चुका हूं, दोबारा नहीं बताऊंगा। चलिए आप जाकर के वो वीडियो जरूर से जरूर देख लीजिए। आप लोगों को आदत कैसे लगेगी वीडियो देखने की यार, जब तक आप लोग पूरा वीडियो नहीं देखोगे तब तक कोई फायदा नहीं है, ये सब वीडियो ये सब समझ में ही नहीं आएगा जब तक पूरा वीडियो नहीं देखिएगा तब तक। संविधान संशोधन की शक्ति, नेक्स्ट है power of amendment of the constitution. संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ दो में वर्णित उपबंध ऐसे हैं जिसमें संशोधन के लिए आवश्यक है कि संसद द्वारा विशेष बहुमत के आधार पर पारित प्रस्ताव को कम से कम आधे राज्यों के विधानमंडलों के द्वारा स्वीकार किया जाए। इस प्रकार राज्य विधानमंडल संविधान संशोधन के कार्य में भी भाग लेती है। और इसके बारे में भी संसद वाले वीडियो में मैं बता चुका हूं कि किस प्रकार से संविधान संशोधन के लिए आधे कम से कम आधे राज्यों के विधानमंडलों द्वारा स्वीकृति आवश्यक होती है। तो वह भी आप जाकर के देख लीजिए। वैसे संविधान संशोधन का एक अलग वीडियो भी आएगा इसके जस्ट बाद, और उसमें मैं बताऊंगा कि संविधान संशोधन तीन प्रकार से किया जाता है, कैसे कैसे किया जाता है, वह सब मैं उसमें समझाऊंगा। और जो प्रमुख संविधान संशोधन आज तक किए गए हैं उनके बारे में भी मैं बताने वाला हूं। इसके अलावा देखते हैं अन्य शक्तियां एवं कार्य, यानी कि अदर पावर्स एंड फंक्शंस। विधानसभा अपने अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष को पद से हटा सकती है, लेकिन ऐसा करने के लिए आवश्यक है कि 14 दिनों की पूर्व सूचना देकर विधानसभा समस्त सदस्यों के बहुमत से प्रस्ताव पारित करे। यही प्रावधान विधान परिषद के लिए भी लागू होता है। मतलब विधान परिषद के जो सभापति और उपसभापति होते हैं उनके लिए भी यही प्रावधान लागू होता है कि भैया चौदह दिन चौदह दिन पहले आप उनको पूर्व सूचना दे दीजिए और उसके बाद जो है समस्त सदस्यों के बहुमत से प्रस्ताव पारित कर दीजिए, तो यह जो है हट जाएंगे अपने पद से। <clears throat> आगे देखते हैं तो राज्य विधानसभा कुल सदस्यों के बहुमत तथा उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत द्वारा प्रस्ताव पारित कर विधान परिषद की स्थापना या समाप्ति का अनुरोध संसद से कर सकती है। इसके बारे में भी हम लोग पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं कि विधान परिषद का गठन कैसे किया जा सकता है, किसी भी राज्य में यदि नहीं है तो उसका गठन कैसे किया जा सकता है, स्थापना कैसे की जा सकती है, या फिर यदि किसी राज्य में है तो उसे समाप्त कैसे किया जा सकता है। यह भी मैं बता चुका हूं विधान परिषद वाले वीडियो में, तो उसको जाकर देखिए। राज्य विधानमंडल को अपने सदस्यों के विशेषाधिकारों का उल्लंघन करने या सदन का अपमान करने वाले व्यक्तियों को दंडित करने की भी शक्ति प्राप्त है। वह अपने सदस्यों को भी सदन में अनुचित व्यवहार करने पर सदन की सदस्यता से निलंबित या निष्कासित कर सकती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। राज्य विधानमंडल राज्य की आकस्मिक निधि यानी कि contingency fund of the state की स्थापना कर सकती है। यह अनुच्छेद एक सौ सड़सठ दो में दिया गया है। पूछा जा सकता है कि किस अनुच्छेद में राज्य की आकस्मिक निधि के बारे में जिक्र किया गया है, तो अनुच्छेद एक सौ सड़सठ दो। राज्य की आकस्मिक निधि जो होती है वह राज्यपाल के व्ययाधीन होती है, मतलब राज्यपाल ही उससे व्यय कर सकता है। ठीक है, तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आगे देख लेते हैं विधानमंडल में विधायी प्रक्रिया क्या होती है। अब यह जो है प्रोसेस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जिस प्रकार से संसद में प्रक्रिया होती है सेम प्रक्रिया यहाँ पर भी होती है। तो संसद वाला वीडियो यदि आप देख लेंगे अच्छे से तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। इसलिए एक बार फिर बोल देता हूं, जरूरी है बोलना भाई, कि आप जाकर के संसद वाला वीडियो जरूर देख लीजिए। इसमें डिटेल में मैं नहीं बताने वाला हूं, वहां पर मैंने डिटेल में समझाया है। संसद व राज्य विधानमंडलों में विधि निर्माण की प्रक्रिया लगभग समान है। इसमें तीन प्रकार के विधेयक पारित किए जाते हैं। पहला होता है साधारण विधेयक, दूसरा होता है धन विधेयक और तीसरा होता है वित्त विधेयक। संविधान संशोधन विधेयक केवल संसद में लाया जा सकता है, राज्य विधानमंडल में नहीं लाया जा सकता है। इसलिए यहाँ पर तीन ही प्रकार के विधेयक होंगे, चौथा प्रकार नहीं होगा, याद जरूर रखिएगा।
देख लेते हैं साधारण विधेयक किस प्रकार से पारित होता है और होता क्या है। तो ऐसे विधेयक जो न तो धन विधेयक है न ही वित्त विधेयक, तो ये विधेयक साधारण विधेयक की श्रेणी में आते हैं। इनको पारित करने की प्रक्रिया संसद में अपनाई जाने वाली प्रक्रिया के ही समान है, जैसा मैंने पहले भी बताया था। इसमें प्रथम पाठन होता है। प्रथम पाठन में क्या होता है, तो इस विधेयक को विधानमंडल के किसी भी सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है, विधानसभा हो या विधान परिषद हो। इस प्रक्रिया में विधेयक केवल मंत्री द्वारा ही प्रस्तुत किया जाता है तथा उस पर कोई चर्चा नहीं होती है। मतलब कोई भी जो मंत्री है, राज्य का जो मंत्री है, वह विधेयक को प्रस्तुत करता है, लेकिन प्रथम पाठन में उस पर कोई चर्चा नहीं होती है। तो अब आता है द्वितीय पाठन की बारी आती है। तो इस चरण में विधेयक के सभी उपबंधों पर विस्तृत विचार विमर्श किया जाता है तथा संशोधन प्रस्तावित कर उन पर मतदान कराया जाता है। इसके बाद आती है तृतीय पाठन की बारी और यह अंतिम चरण होता है। इस चरण में केवल विधेयक को स्वीकार या अस्वीकार करने पर चर्चा होती है, कोई संशोधन नहीं किया जाता है। सदन से पारित होने के पश्चात विधेयक को दूसरे सदन, यदि वहां विधान परिषद है तो भेज दिया जाता है, अन्यथा राज्यपाल के पास भेज दिया जाएगा। ठीक है, तो यह यह हो गया आपका तृतीय पाठन। अब यदि विधान परिषद है और दूसरे सदन में यदि भेज दिया गया है, मतलब विधान परिषद में भेज दिया गया है, तो वहां पर क्या होगा, यदि विधानसभा से पारित होने के पश्चात विधेयक को विधान परिषद में भेजा जाता है तो वहां पर भी विधेयक इन्हीं तीनों चरणों से होकर गुजरता है। विधेयक पर निर्णय लेने के लिए विधान परिषद के पास तीन विकल्प होते हैं। कौन कौन से? चार विकल्प होते हैं, सॉरी चार विकल्प होते हैं। कौन कौन विकल्प होते हैं? तो विधेयक को उसी रूप में पारित कर दिया जाए जैसा विधानसभा में भेजा है, मतलब उसमें कोई संशोधन न किया जाए। दूसरा होता है कि उसमें संशोधन करके विधानसभा को पुनर्विचार कर के लिए भेज दिया जाए। और तीसरा होता है कि विधेयक को अस्वीकृत कर दे। विधेयक पर कोई कार्यवाही न करते हुए उसे लंबित भी किया जा सकता है। यदि विधान परिषद विधेयक को अस्वीकृत कर दे या तीन महीने तक कोई कार्यवाही न करे, तब विधानसभा इसे पुनः पारित कर संशोधन के साथ या बिना संशोधन के विधान परिषद को भेज सकती है। मतलब तीन महीना तक जो है अधिकतम इसको रोका जा सकता है। तीन महीना तक यदि कोई कार्यवाही नहीं होता है विधान परिषद में, तब विधानसभा जो है इसे दोबारा पारित करके और संशोधन के साथ भी कर सकती है या फिर बिना संशोधन के भी कर सकती है, लेकिन दोबारा पारित करके विधान परिषद को भेज देती है। ठीक है, यदि विधान परिषद एक माह में उसे स्वीकार कर दे या कोई निर्णय न ले, तब विधेयक दोनों सदनों द्वारा पारित माना जाता है। मतलब दूसरा बार यदि भेज दिया जाएगा विधान परिषद के बाद, तब वह एक माह में उसे अस्वीकार यदि कर देता है या फिर कोई निर्णय नहीं लेता है, तब भी विधेयक दोनों सदनों द्वारा पारित माना जाता है। इस प्रकार विधान परिषद साधारण विधेयक को अधिकतम चार माह तक रोक सकती है, मतलब तीन माह तक पहली बार में और दूसरी बार में एक माह तक। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा, टेक्निकल पॉइंट है और बराबर पूछा जाता है। राज्य विधानमंडल में संयुक्त बैठक का कोई प्रावधान नहीं होता है। संसद में हम लोगों ने पढ़ा था कि संयुक्त बैठक का प्रावधान होता है, लेकिन यहां पर संयुक्त बैठक का कोई प्रावधान नहीं है।
राज्यपाल की स्वीकृति के बारे में देखें तो विधानमंडल से पारित होने के पश्चात विधेयक को राज्यपाल की स्वीकृति के लिए भेज दिया जाता है और अनुच्छेद 200 के अनुसार राज्यपाल के पास विधेयक पर निर्णय के लिए चार विकल्प होते हैं। अब ये विकल्प कौन-कौन है देख लेते हैं। तो वह विधेयक को स्वीकृति दे सकता है, मतलब एक्सेप्ट कर लेगा, वह विधेयक पर अनुमति अपनी रोक सकता है, या विधेयक को विधानमंडल के पास पुनर्विचार करने के लिए भेज सकता है, या विधेयक को राष्ट्रपति के विचार के लिए सुरक्षित रख सकता है। तो ये चार विकल्प राज्यपाल के पास होते हैं। यदि विधेयक को राष्ट्रपति के विचार हेतु सुरक्षित रखा जाता है तो अनुच्छेद 201 के अनुसार राष्ट्रपति के पास निम्नलिखित विकल्प होते हैं। तीन विकल्प होते हैं। वह विधेयक पर अपनी अनुमति दे सकता है, या वह विधेयक पर अपनी अनुमति रोक सकता है, या विधेयक को यदि धन विधेयक न हो तो राज्य विधानमंडल के पुनः विचार के लिए लौटा सकता है। याद रखिएगा, यदि धन विधेयक न हो तो। अब यहां पर यह इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि राष्ट्रपति द्वारा पुनर्विचार के लिए लौटाए गए विधेयक पर विधानमंडल को छह माह के अंदर निर्णय कर राष्ट्रपति को वापस भेजना होता है। ऐसे विधेयक पर राष्ट्रपति क्या निर्णय लेगा, इस बारे में संविधान मौन है। मतलब कि संविधान में यह प्रावधान नहीं दिया गया है कि दोबारा पुनर्विचार के बाद यदि निर्णय करके छह माह के अंदर और राष्ट्रपति को वापस भेज दिया जाता है, छह महीने का ही समय होता है दोबारा भेजने के लिए, यदि नहीं भेजता है तो विधेयक खत्म हो जाएगा, और यदि छह माह के अंदर निर्णय कर राष्ट्रपति को वापस भेज दिया जाता है तब उसके बाद राष्ट्रपति क्या निर्णय लेगा, इस बारे में संविधान में कुछ भी नहीं दिया गया है। ठीक है, आगे देख लेते हैं धन विधेयक के बारे में, मनी बिल जिसको कहा जाता है। तो धन विधेयक के संबंध में संविधान में विशिष्ट प्रक्रिया बताई गई है। राज्य विधानमंडल में पारित किए जाने वाले धन विधेयक के संबंध में प्रावधान संविधान के अनुच्छेद एक सौ निन्यानवे में उल्लिखित है। तो यह इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक सौ निन्यानवे याद रखिएगा। धन विधेयक को पारित करने के लिए अपनाई जाने वाली प्रक्रिया क्या है? तो यदि प्रश्न उठता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं है, तो इस पर अंतिम निर्णय विधानसभा अध्यक्ष का होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। संसद में आपका लोकसभा अध्यक्ष का होता है और यहाँ पर विधानसभा अध्यक्ष जो है यह निर्णय लेता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं है, और उसका निर्णय अंतिम होता है। धन विधेयक को केवल विधानसभा में राज्यपाल की पूर्व सहमति से ही पुनः स्थापित किया जा सकता है, यानी कि पेश किया जा सकता है। विधान परिषद में इसे पेश नहीं किया जा सकता है। यह किसी भी मंत्री के द्वारा ही प्रस्तुत किया जा सकता है। यह भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो यह तीनों पॉइंट इसमें इंपॉर्टेंट है, बहुत ही जरूरी है, याद रखिएगा। धन विधेयक पर विधान परिषद के पास सीमित शक्तियां होती है। वह धन विधेयक पर केवल सिफारिश कर सकती है, न तो उसके द्वारा इसे अस्वीकृत किया जा सकता है और न ही इसमें संशोधन किया जा सकता है। विधान परिषद को अपनी सिफारिशों के साथ यदि कोई सिफारिश हो तो विधेयक यानी कि धन विधेयक चौदह दिन के अंदर विधानसभा को लौटाना होता है। तो अधिकतम चौदह दिनों तक ही वह धन विधेयक को अपने पास रोक सकती है। विधानसभा इसकी सिफारिशों को मानने के लिए बाध्य नहीं है। वह सिफारिशें स्वीकार भी कर सकता है और अस्वीकार भी कर सकता है। यदि विधान परिषद चौदह दिनों के भीतर विधेयक विधानसभा को वापस नहीं लौटाती है तो इसे दोनों सदनों द्वारा पारित मान लिया जाता है। इसीलिए कहा गया है कि विधान परिषद के पास धन विधेयक के संबंध में कोई विशेष शक्ति नहीं है। अब देखते हैं राज्यपाल धन विधेयक को स्वीकार कर सकता है या अस्वीकार कर सकता है या राष्ट्रपति के पास स्वीकृति के लिए सुरक्षित रह सकता है, लेकिन सामान्यतः राज्यपाल धन विधेयक पर स्वीकृति दे देता है क्योंकि अनुच्छेद 207 के तहत विधेयक उसकी पूर्व सहमति से ही प्रस्तुत किया जाता है। हम लोग पहले देख चुके हैं कि धन विधेयक को प्रस्तुत करने से पहले राज्यपाल की पूर्व अनुमति आवश्यक होती है, तो पहले जब अनुमति दे चुका है तो बाद में काहे रोकेगा भाई, तो इसको जो है जनरली वह अनुमति दे ही देता है। ठीक है, राष्ट्रपति की स्वीकृति के लिए सुरक्षित रखे गए धन विधेयक पर राष्ट्रपति स्वीकृति दे सकता है या स्वीकृति रोक सकता है, लेकिन इसको राज्य विधानमंडल के पास पुनर्विचार के लिए नहीं भेजा जा सकता। यह हम लोग ऊपर भी देख चुके हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है तो रिपीट हो गया है और याद रखिएगा। आगे देख लेते हैं फिनांस बिल यानी कि वित्त विधेयक के बारे में क्या प्रक्रिया अपनाई जाती है। तो वित्त विधेयक उन सभी विधेयकों को कहते हैं जिनका संबंध वित्त से जुड़े मामलों से होता है, जैसे सरकार के राजस्व यानी कि रेवेन्यू या फिर व्यय यानी कि एक्सपेंडिचर से संबंधित विधेयक, किसी कर को लगाना या उसमें परिवर्तन करना या आदि वित्त विधेयकों का सामान्य विषय होता है। मतलब कोई टैक्स लगाना हो या उसमें कोई परिवर्तन करना हो टैक्स में, तो यह सब वित्त विधेयक का विषय होता है। हर धन विधेयक वित्त विधेयक होता है, किंतु हर वित्त विधेयक धन विधेयक नहीं होता। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद जरूर रखिएगा। ठीक है, और यह पूछा भी जाता है, बराबर पूछा जाता है संसद के संबंध में भी और इसके संबंध में भी, दोनों में सेम चीज है। राज्य सरकार के वित्तीय मामलों के विभिन्न पहलुओं को ध्यान में रखते हुए वित्त विधेयकों, जो धन विधेयकों से अलग होता है, को दो वर्गों में बांटा जा सकता है। पहला है वित्त विधेयक प्रकार एक, जो कि अनुच्छेद 207 एक में दिया गया है, और वित्त विधेयक प्रकार दो, जो कि अनुच्छेद 207 तीन में दिया गया है। ठीक है, अब देखते हैं कि वित्त विधेयक पहला प्रकार का जो वित्त विधेयक है वो कैसे पारित होता है। तो ये वैसे विधेयक होते हैं जिनमें अनुच्छेद 199 में उल्लिखित कोई विषय तो शामिल है ही, साथ ही इससे बाहर के विषय यानी कि अनुच्छेद निन्यानवे, एक सौ निन्यानवे की परिधि के बाहर के विषय भी इसमें शामिल है। ऐसे विधेयक दो मामलों में धन विधेयक के समान होते हैं। इसे या इन्हें विधानसभा में ही पेश किया जा सकता है, विधान परिषद में नहीं पेश किया जा सकता है। तो याद रखिएगा कि पहले प्रकार का जो धन वित्त विधेयक होता है उसको विधानसभा में ही पेश किया जा सकता है, विधान परिषद में पेश नहीं किया जा सकता है। दूसरा है कि इन्हें राज्यपाल की सिफारिश से ही पेश किया जा सकता है, तो धन विधेयक के समान हो गया ये जो पहले प्रकार का विधेयक है।
ऐसे विधेयकों पर शेष सभी उपबंध वही लागू होते हैं जो साधारण विधेयकों के संबंध में बताए गए हैं, मतलब वही प्रथम पाठन, द्वितीय पाठन, तृतीय पाठन इत्यादि। विधान परिषद या राज्यपाल की जो शक्तियां साधारण विधेयकों के संबंध में मिली हुई है वे ही इन विधेयकों के संबंध में भी लागू होती हैं। उदाहरण के लिए राज्यपाल चाहे तो ऐसे विधेयकों को पुनर्विचार के लिए सदन या सदनों को लौटा सकता है, जबकि वह धन विधेयकों के मामले में ऐसा नहीं कर सकता है। तो कुछ मामले में जो है यह धन विधेयक के समान भी होता है और कुछ मामले में धन विधेयक से अलग भी होता है। ठीक है, आगे देख लेते हैं दूसरे प्रकार का जो वित्त विधेयक है वो क्या है। तो इस वर्ग में वैसे विधेयक शामिल है जिनकी चर्चा अनुच्छेद 207(3 में की गई है। इसमें राज्य की संचित निधि से होने वाले खर्चों से जुड़े उपबंध होते हैं, लेकिन ऐसा कोई विषय शामिल नहीं होता जिसका संबंध अनुच्छेद 199 में शामिल विषयों से हो। ठीक है, तो दोनों में स्पष्ट अंतर है, यह आप समझ गए होंगे। ऐसे विधेयकों पर प्रायः साधारण विधेयकों वाले प्रावधान ही लागू होते हैं। उदाहरण के लिए इन्हें किसी भी सदन में शुरू किया जा सकता है, इसके लिए राज्यपाल की पूर्व अनुमति की आवश्यकता नहीं होती है और राज्यपाल के पास इन विधेयकों के संबंध में स्वीकृति देने, रोक लेने या पुनर्विचार हेतु वापस भेजने सहित सभी प्रकार के विकल्प मौजूद होते हैं। मतलब चारों विकल्प यहाँ पर राज्यपाल अपना सकते हैं। तो यह जो है धन विधेयक के समान नहीं होता है, याद रखिएगा। जो पहला प्रकार है वह धन विधेयक के समान होता है दो प्रकार से, और दूसरा जो विधेयक है, दूसरे प्रकार का जो वित्त विधेयक है वह धन विधेयक से उसका कोई संबंध नहीं है, धन विधेयक के समान वो नहीं होता है किसी भी तरह से। अब दूसरे प्रकार के विधेयक के बारे में और देखें तो इन विधेयकों के संबंध में सिर्फ एक बात विशेष महत्व की है कि ऐसे विधेयक को कोई भी सदन जब चाहे शुरू कर सकता है, किंतु जब सदन उस पर विचार करना या उसे पारित करना चाहता है तो उससे पहले राज्यपाल की सिफारिश लेना जरूरी होता है। यह सिफारिश दोनों सदनों को लेनी होती है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। अब हम लोग देख लेते हैं विभिन्न प्रकार की निधियों के बारे में। हम लोग ऊपर देख रहे हैं कि संचित निधि होती है, आकस्मिक निधि होती है, तो भैया ये सब क्या होता है उसके बारे में देख लें। तो भारतीय संविधान में राज्य सरकार के राजस्व तथा खर्चों आदि के लिए तीन प्रकार की निधियों की चर्चा की गई है। अब ये कौन-कौन है? पहला है राज्य की संचित निधि यानी कि consolidated fund of the state, इसकी चर्चा अनुच्छेद 266 में की गई है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। राज्य सरकार को प्राप्त होने वाला कुल राजस्व, कुल रेवेन्यू तथा ऋण अदायगी यानी कि लोन रीपेमेंट से प्राप्त होने वाला कुल धन इसी में जमा कराया जाता है और राज्य सरकार के सभी खर्चे भी सामान्यतः इसी निधि के माध्यम से होते हैं। इस निधि से धन तभी निकाला जा सकता है जब राज्य के विधानमंडल ने विनियोग अधिनियम यानी कि एप्रोप्रिएशन एक्ट या अनुपूरक अनुदान यानी कि सप्लीमेंट्री ग्रांट संबंधी अधिनियम पारित कर दिया हो। तो यह इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और इन दोनों के बारे में जो आपका अनुदान है या, या अनुपूरक अनुदान है या फिर जो आपका विनियोग अधिनियम है, इन सब के बारे में संसद वाले में बताया हूं। तो अंत में एक बार फिर से भैया बता देता हूं कि वो वीडियो जरूर देख लीजिए।
राज्य की संचित निधि पर भारित व्यय कौन कौन होते हैं? तो राज्यपाल की उपलब्धियां और भत्ते तथा उसके पद से संबंधित अन्य व्यय। दूसरा है विधानसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष तथा विधान परिषद वाले राज्य के दशा में विधान परिषद के सभापति और उपसभापति के वेतन एवं भत्ते। किसी उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन एवं भत्तों के संबंध में व्यय, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद जरूर रखिएगा। ऐसे ऋण तथा उसके ब्याज आदि जिसका दायित्व राज्य सरकार पर है। किसी न्यायालय या मध्यस्थ या अधिकरण के निर्णय, डिक्री या पंचायत की तुष्टि के लिए अपेक्षित राशियां, मतलब कोई भी मध्यस्थता कर रहा है, अधिकरण है कोई भी जो कि राज्य सरकार ने स्थापित किया है, तो उसके खर्चे के लिए पैसा वगैरह देगा ना भैया, तो वो संचित निधि से ही देगा। कोई अन्य व्यय जो संविधान द्वारा या राज्य विधानमंडल की विधि द्वारा इस प्रकार भारित घोषित किया जाता है। मान लिया कि कोई भी कानून घोषित किया गया है और उसमें जो है कुछ खर्चा चाहिए तो और विधानमंडल ने उसकी स्वीकृति दी है, तो भैया उसमें खर्चा करना है तो संचित निधि से किया जाएगा। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का पेंशन भारत की संचित निधि से दिया जाता है अनुच्छेद 112(3 के तहत। तो याद रखिएगा, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का वेतन तो राज्य की संचित निधि से दिया जाएगा, लेकिन पेंशन जो है वह भारत की संचित निधि से दिया जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखिएगा, टेक्निकल पॉइंट है, याद रखना जरूरी है। राज्य की आकस्मिक निधि के बारे में यदि देखें, यानी कि contingency fund of the state के बारे में देखें, तो संविधान के दो, अनुच्छेद दो सौ सड़सठ में राज्य विधानमंडल को अधिकार दिया गया है कि वह राज्य की आकस्मिक निधि नाम से ज्ञात होने वाली एक निधि की स्थापना कर सकेगा। इस निधि का उद्देश्य यह होगा कि जब तक किसी आकस्मिक खर्च के लिए विधानमंडल ने राज्य सरकार को प्राधिकृत नहीं किया हो, तब तक राज्यपाल उसमें से आवश्यक धनराशि सरकार को अग्रिम के रूप में दे सकेगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। यह निधि राज्यपाल के अधिकार में रहती है तथा इसे संचालित करने हेतु संसदीय कार्यवाही की जरूरत नहीं होती है। राज्य सरकार की ओर से वित्त सचिव इसका संचालन करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है राज्य का लोक लेखा, यानी कि public account of the state, जो कि अनुच्छेद दो सौ छियासठ में दिया गया है। संचित निधि में वो जो राशियां शामिल होती हैं उसके अलावा सभी सार्वजनिक राशियां राज्य के लोक लेखा में जमा होती है। इस खाते से धन निकालने के लिए सरकार को विधानमंडल की मंजूरी की आवश्यकता नहीं होती है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। ठीक है, public account of the state से राशि निकालने के लिए या धन निकालने के लिए राज्य सरकार को विधानमंडल की मंजूरी की आवश्यकता नहीं होती है। अब हम लोग देखेंगे जो कि हमारा लास्ट पॉइंट है, इसके बाद हमारा ये वीडियो समाप्त हो जाएगा। विधानसभा और विधान परिषद की तुलना हम लोग देखेंगे, जो कि बहुत ही जरूरी पॉइंट है और हो सकता है कि आपका मेंस में भी यह पॉइंट पूछ दिया जाए कि विधानसभा और विधान परिषद का तुलनात्मक अध्ययन कीजिए। तो यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं। विधानसभा के बारे में यदि देखें तो राज्य के संबंध में विधानसभा के पास वही शक्तियां हैं जो लोकसभा के पास होती हैं, अर्थात राज्य विधायी प्रक्रिया में विधानसभा अधिक शक्तिशाली होती है। इंपॉर्टेंट है।
राज्य के संबंध में विधान परिषद के पास बहुत ही सीमित शक्तियां होती हैं, जो कि हम लोग ऊपर देख भी चुके हैं। विधान परिषद और विधानसभा के बारे में जब हम लोग पढ़ रहे थे तो उनकी शक्तियों के बारे में हम लोगों ने देखा था। तो आप खुद ही समझ सकते हैं कि विधानसभा की जो शक्तियां होती हैं वो विधान परिषद से अधिक होती हैं। आगे देखते हैं, साधारण विधेयक दोनों सदनों में पूरा स्थापित किया मतलब पेश किया जा सकता है, लेकिन धन विधेयक तथा वित्त विधेयक केवल विधानसभा में ही प्रस्तुत किया जा सकता है और विधान परिषद में केवल साधारण विधेयक जो है वही पेश किया जा सकता है, अन्य दोनों विधेयक पेश नहीं किया जा सकता है। तो यह जो है मुख्य अंतर है, याद रखिएगा। इसके बाद देखते हैं तो विधानसभा के बारे में यदि देखें तो मंत्री परिषद विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती है सामूहिक रूप से, लेकिन विधान परिषद के बारे में देखें तो विधान परिषद के प्रति मंत्री परिषद उत्तरदायी नहीं होती है, यद्यपि इसके सदस्य मंत्री परिषद में शामिल हो सकते हैं। ठीक है, तो सामूहिक रूप से उत्तरदायित्व किसके प्रति होता है? केवल विधानसभा के प्रति होता है। तो इसकी शक्ति यहां से भी समझ सकते हैं कि ज्यादा होती है। धन विधेयक केवल विधानसभा में ही पेश किया जा सकता है, इसे पारित करने की सर्वाधिक शक्ति विधानसभा के पास ही है। धन विधेयक पर विधान परिषद के पास सीमित शक्तियां होती है, वह धन विधेयक को अधिकतम चौदह दिनों तक ही रोक सकती है। तो धन विधेयक के संबंध में यदि हम देखें तो विधानसभा के पास ही ज्यादा शक्तियां होती है। साधारण विधेयक पर भी अंतिम शक्ति जो है वह विधानसभा के पास ही होती है। साधारण विधेयक को विधान परिषद कितने माह तक रोक सकती है? अधिकतम चार माह तक ही रोक सकती है, जैसा हम लोग ऊपर देख चुके हैं। तो यहाँ पर भी शक्ति जो है विधानसभा की ही अधिक होती है। राष्ट्रपति के चुनाव में भी विधानसभा के निर्वाचित सदस्य मतदान करते हैं। यहाँ पर यह याद रखना जरूरी है कि मनोनीत सदस्य मतदान नहीं करते हैं। और विधान परिषद के बारे में देखें तो इसके सदस्य जो है वो राष्ट्रपति चुनाव में भाग नहीं लेते हैं। इसके बाद देखें तो राज्यसभा के चुनाव में विधानसभा के सदस्य भाग लेते हैं, जबकि विधान परिषद के सदस्य राज्यसभा के सदस्य में भाग नहीं लेते हैं। यह भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आगे देखते हैं तो विधान परिषद का अस्तित्व विधानसभा की इच्छा पर निर्भर करता है। विधानसभा विशेष बहुमत से संकल्प पारित कर विधान परिषद के उत्सादन की सिफारिश संसद से कर सकती है। मतलब विधानसभा यदि <clears throat> विशेष बहुमत से संकल्प पारित कर दे तो राज्य में विधान परिषद रहेगा ही नहीं, संसद से बोल देगा कि भैया विधान परिषद जो है हमारे राज्य से समाप्त कर दीजिए। तो विधान परिषद का अस्तित्व किस पर निर्भर है? विधानसभा की इच्छा पर निर्भर है, जबकि विधान परिषद को इस संबंध में कोई शक्ति प्राप्त नहीं होती है। तो इस प्रकार से हम लोग देखते हैं कि विधान परिषद जो है वह राज्य में, विधान परिषद जो है वह राज्य में विधानसभा से कम शक्तिशाली होती है। ठीक है, तो अब जो है हमारा राज्य विधायिका भी जो है वो समाप्त होता है। राज्य कार्यपालिका के बारे में हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं और राज्य न्यायपालिका के बारे में भी हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो पॉलिटी जो है अधिकतर सेक्शन आपका यहाँ पर समाप्त हो चुका है, जहाँ से जनरली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कुछ छोटे मोटे चैप्टर बचे हुए हैं, जैसे संविधान संशोधन हम लोग देख लेंगे, कुछ विशेष जो समितियां होती हैं वो देख लेंगे, और उसके बाद जो है आपका छोटे मोटे चैप्टर्स बचे हुए हैं, नीति आयोग इत्यादि के बारे में देख लेंगे, कुछ प्रमुख जो आयोग होते हैं, नीति आयोग, विधि आयोग, इन सब के बारे में देख लेंगे और पंचायती राज के बारे में हम लोग देख लेंगे। उसके बाद पॉलिटी हमारा समाप्त हो जाएगा। अधिकतर वीडियोज मैं दे चुका हूं, तो पॉलिटी से आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा यदि सारे वीडियोज आप लोग देख लेते हो तो। सबका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। पॉलिटी का जितना भी प्लेलिस्ट है उसका वो जरूर से जरूर देख लीजिए। चैनल पर यदि नए हैं तो वीडियो आप देख ही रहे हैं, मैंने मेहनत से बनाया है, तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और क्वेश्चन बना करके देखिए। आप सबसे पहले क्वेश्चन बना करके देखिए, यदि सारा क्वेश्चन बन जाता है 95% तभी आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन भी दबा दीजिए ताकि आपको आगे आने वाले वीडियोज का नोटिफिकेशन भी टाइम पर मिलता रहे। एक घंटी का आइकॉन होगा। इसके अलावा यदि चैनल पर पहले से सदस्य हैं तो लाइक जरूर कीजिए और कमेंट भी करते रहिए ताकि हमको पता चलता रहे कि भैया क्या चाहिए आपको। आप जब तक बताएंगे नहीं कि क्या स्पेशल चाहिए, किस सब्जेक्ट पर वीडियो बनाना है, किस टॉपिक पर आपको दिक्कत है, तभी तो हमको समझ में आएगा कि कहाँ से क्या बनाना है। नहीं तो जैसे मन करेगा वैसे, जैसे बनाते हैं वैसे बनाते रहेंगे, ठीक है। और लाइक करना जरूरी है ताकि हमको मोटिवेशन मिलता रहे। जितना ज़्यादा आप लाइक करते हैं उतना ज़्यादा ही लोग देखते भी हैं। लोगों के मन में मानसिकता बनी होती है कि जिस पर लाइक ज़्यादा होता है वही वीडियो बढ़िया होता है, है ना। तो आप लोग जो है लाइक जरूर कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिए और शेयर भी करते रहिए वीडियोज को ताकि अधिक से अधिक लोगों तक हमारी मेहनत पहुंच सके, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ अब मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, वंदे मातरम।